बिहार के कैमूर जिले में एक मां ने अपनी नवजात बच्ची को रोड पर फेंक कर चली आई। जी हाँ, ये बच्ची एक दिन पहले ही जन्मी थी और उसकी मां ने बच्ची के जन्म के तुरंत एक दिन बाद उसे रोड पर फेंक दिया। इस बात की जानकारी लोगों को तब लगी जब कुछ लोग उस रास्ते से गुजर रहे थे। लोगों ने देखा कि एक बच्ची रोड पर फेंकी हुई है। बच्ची एक झोले में बंद थी। जब लोग वहां से गुजर रहे थे, उन्होंने देखा कि इस झोले से कुछ आवाजें आ रही है, तो लोग हैरान हो गए और उन्होंने रोड से उस झोले को उठाया। जब झोले के अंदर उन्होंने देखा तो झोले के अंदर एक नवजात बच्ची थी। लेकिन अब उससे भी ज़्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि अब वो बच्ची अस्पताल से भी गायब हो चुकी है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मौजूदा का ये मामला कैमूर जिले से सामने आया है, जहां पर गांव के कुछ लोगों को रोड पर एक बच्ची रोते हुए मिली। लोगों ने उस बच्ची को उठाकर मोहनिया के अस्पताल में पहुंचाया, लेकिन अब वो बच्ची वहां से भी गायब हो चुकी है। जिसके बाद सभी गांव वाले अस्पताल पर ये आरोप लगा रहे हैं कि बच्ची अस्पताल की लापरवाही की वजह से ही गायब हुई है। दरअसल बात यह है कि जब ग्रामीणों को वो बच्ची रोड पर मिली तो ग्रामीणों ने उस बच्ची को अस्पताल पहुंचाया, क्योंकि अस्पताल में सरकार के द्वारा लावारिस बच्चे की देखभाल के लिए चाइल्ड लाइन बनाया गया है। लावारिस बच्चों को चाइल्ड लाइन सौंपने को लेकर लगातार जागरूकता कार्यक्रम भी चलाया जाता है, ताकि लोगों को इस बात की पूरी जानकारी हो और लोग बच्चे को यहाँ वहाँ सड़कों पर ना फेंकें, बल्कि सीधे अस्पताल पहुंचा दें ताकि उन बच्चों का पालन पोषण हो पाए। यहाँ तक कि अस्पतालों में लावारिस बच्चों के लिए विशेष रूप से एक जगह निर्धारित की जाती है, जहाँ पर पालना लगाया जाता है, ताकि वो लोग जो अपने नाम और पहचान को छिपाकर बच्चे को छोड़ना चाहते हैं वो उस बच्चे को पालने में छोड़ सकते हैं। और वहाँ पर आपसे ना आपका नाम पूछा जाएगा और ना ही आपकी पहचान पूछी जाएगी। आप अपनी स्वेच्छा से बच्चे को उस पालने में छोड़ सकते हैं, जिसके बाद चाइल्ड लाइन के जरिए बच्चे की देखभाल सरकार ग्रहण केंद्र के माध्यम से करवाएगी। कैमूर जिले में जब इस मां ने अपने एक दिन के बच्चे को रोड पर छोड़ दिया, तब गांव के कुछ लोग उसे मोहनिया अस्पताल लेकर गए और वहां भी अस्पताल वालों ने बड़ी लापरवाही दिखाई और अब बच्ची अस्पताल से भी लापता हो चुकी है। हालांकि अस्पताल के पास उस बच्चे का कोई भी लिखित दस्तावेज नहीं है। जब ग्रामीण उस बच्चे को अस्पताल लेकर आए तो अस्पताल प्रशासन ने बच्चे की एंट्री भी नहीं ली और ना ही चाइल्ड लाइन को इस मामले की कोई भी सूचना दी। इतना ही नहीं बल्कि कुछ देर बाद बच्ची अस्पताल से गायब भी हो गई। ग्रामीणों का ये भी कहना है कि कई बार नवजात बच्चों को ऐसे ही रोड पर फेंक दिया जाता है तो गांव के लोग उस बच्चे को अस्पताल पहुंचा देते हैं, लेकिन अस्पताल पहुंचाने के बाद कितने बच्चों को चाइल्ड लाइन को सौंपा जाता है, इसकी जांच होनी चाहिए। पूरा मामला मोहनिया थाना क्षेत्र के पानापुर का है। हालांकि जानकारी के मुताबिक कैमूर जिले में नवजात बच्चों को गायब करने का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी चैनपुर पीएच पर नवजात को गायब करने का मामला सामने आया था। मौजूदा के इस मामले को लेकर ग्रामीणों ने घंटों तक सड़क भी जाम की है। हालांकि इन सब के बीच देखने वाली बात ये होगी कि कैमूर जिला प्रशासन इस मामले को लेकर कितनी गंभीरता से कार्रवाई करता है। बाकी इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।